इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं श्री राजकुमार जैन जी की पुण्य स्मृति में श्रीमती अंगूरी जैन, पुत्र पुत्रवधु सीए पीयूष जैन, सीए दीपाली जैन, पौत्री गौरान्वी जैन बड़ोदरा, पुत्र पुत्रवधु सीए प्रियंक जैन, श्रीमती दीप्ति जैन, पौत्री पौत्र ईवा जैन, निवान जैन मास्को, पुत्री दामाद सीएस प्रियंका जैन, श्री पंकज जैन, दोहित्री दोहित्र निष्ठा जैन, मानविक जैन भोपाल, सासुमा श्रीमती प्रेमलता जैन बालाघाट।
तेरहवें नंबर के श्लोक का अंतिम चरण है। प्रश्न उठाया गया, किम प्रेयः, प्रिय क्या है? प्राणियों के लिए प्रिय क्या है? प्राणिनाम असवः, प्राणियों के लिए अपने प्राण प्रिय माने गए हैं। क्या माने गए हैं? प्राण प्रिय माने गए हैं। प्राणों की जब भी चर्चा होती है, दस प्राण जैन ग्रंथों में बतलाए गए। पांच इंद्रिय प्राण, स्पर्शन रसना घ्राण चक्षु कर्ण, तीन बल प्राण, मन वचन काय बल प्राण, आयु और श्वासोश्वास। इस तरह ये दस प्राण माने गए हैं। इन दस प्राणों से जीव जीता है और दस प्राणों का वियोग होने पर जीव का मरण माना जाता है। क्या कहा? इन दस प्राणों के साथ जीव जीता है और दस प्राणों का वियोग हो जाए तो जीव का मरण माना जाता है। हालांकि एक इंद्रिय आदि की अवस्था में प्राण कम हो जाते हैं और दो इंद्रिय, तीन इंद्रिय आदि में प्राणों की संख्या बढ़ती जाती है। संगी पंचेंद्रिय के लिए दस प्राण बतलाए गए हैं। कम से कम जीव को चार प्राण तो होते ही हैं। क्या? स्पर्शन इंद्रिय एक, कायबल दो, स्पर्शन इंद्रिय कायबल, आयु और श्वासोश्वास, ये चार प्राण तो रहेंगे ही रहेंगे। चाहे स्थावरों में जीव रहे, चाहे निगोद में जीव रहे, जीव है तो उसको कुछ न कुछ शरीर तो मिलेगा। शरीर मिलेगा तो शरीर संबंधी कायबल और एक इंद्रिय इस पर संतोष की काम करेगी ही करेगी। इसी के साथ उसको आयु और श्वासोश्वास तो मिलेगी ही मिलेगी। चार प्राणों से कम नहीं, संसारी प्राणी में कम से कम चार प्राण, अधिक से अधिक दस प्राण। ऐसे प्राणों के प्रति प्रत्येक प्राणी में व्यामोह होता है। इंद्री के रहने पर उसका महत्व मालूम नहीं होता। जब इंद्री की कार्य क्षमता घट जाए या इंद्री कार्य करना बंद कर दे, तब उसका महत्व मालूम होता है। आपको सुनाई दे रहा है, सुनाई देने संबंधी कान का महत्व आपको नहीं है। जब सुनाई देना बंद हो जाए तब आपको लगता है अरे मेरे साथ बहुत बड़ा धोखा हो गया। जब कान थे तब धर्म की बातें सुनने की इच्छा नहीं हुई, और जब कान चले गए तो सबको सुनाता फिर रहा है, भैया अब सुनाई नहीं दे रहा है। अगर कान अच्छे होते तो हम जिनवाणी सुनते, रोज प्रवचन सुनते। जब सुनाई दे रहा था तब भाव आए नहीं, और जब इंद्री शिथिल हो गई, बंद हो गई, अब भाव बना रहा है। देखने संबंधी भी जब तक आंखें काम कर रही हम मनमोजी क्या करना, लेकिन जब आंख बंद होने लगती है, आंखों की दृष्टि बाधित होने लगती है, तब आंखों का महत्व मालूम होता है। अब पछताए होत क्या, क्या अब पछताए होत क्या, जब चिड़िया चुग गई खेत, इंद्रियां शिथिल हो गईं, अब क्या है। गुरुवर आचार्य जी ने मूक माटी में लिखा, अरे क्या बताएं, जब चना मिले सो दांत नहीं, और दांत मिले सो चना नहीं। क्या? जब चने मिले सो दांत नहीं, और दांत मिले सो चने नहीं, और जब दांत और चने दोनों मिल गए एक साथ तो पचाने को आंत नहीं, डाइजेशन बंद।
दाख तक पके तब काग के होत कंठ में रोग। भाग्यहीन को ना मिले भली वस्तु का योग। भाग्यहीन को भली वस्तु का योग नहीं मिलता। जब दाख पकने लगती हैं तो कौए के कंठ में रोग हो जाते हैं। कौआ उस दाख का स्वाद नहीं ले सकता, नहीं खा सकता। ऐसे ही लोग सोचते हैं अभी तो क्या है, शरीर अच्छा है, अभी तो शादी हुई है, अभी तो धंधा खोला है, अभी तो बाल बच्चे हुए हैं, अभी क्या है, देखेंगे बाद में। और ऐसा कर कर के समय को गंवाते जाते हैं। फिर आखिरी समय, आखिरी समय फिर संभल नहीं पाते हैं। कौन संभालेगा आखिरी में, क्योंकि अभ्यास तो तुमने कुछ किया नहीं। इसीलिए निरंतर अभ्यास करते रहना चाहिए। अभी क्या है, अभी क्या है, अभी क्या है, अभी क्या है, बाद में देखेंगे, बाद में देखेंगे, बाद में देखेंगे। अरे भैया, करिष्यामि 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 इति चिंतेत, मरिष्यामि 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 इति विस्मरेत। क्या मैं करूँगा, मैं करूँगा, मैं करूँगा, मुझे करना, मुझे करना, इस विचार में लगा रहता है। करूँगा करूँगा तो विचार करता है, मरूंगा मरूंगा इसका कुछ सोचता ही नहीं। अभी तक तुम्हारी गाथा क्या है? संसारी प्राणी की केवल इतनी गाथा है कि करूँगा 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 करूँगा, भविष्य के लिए कह रहा करूँगा, और किया था, किया था, किया था, किया था, था और गा, करूँगा गा, किया था था, मतलब गाथा तुम्हारी इतनी ही है कि करूँगा करूँगा, किया था किया था। इसके अलावा तुम्हारी और कोई दूसरी गाथा नहीं है। इसलिए आपको ये सब विचार करना है। बहुत बड़ी बात है। मोही प्राणी संसार में रहता है, संसार के दुख भी जानता है, अपनी परेशानियां भी समझता है, लेकिन मोह का परिणाम ऐसा है कि संसार से छुटकारा नहीं पा पाता है, छूटने का उपाय भी नहीं करता है। क्यों? क्योंकि मोह का संस्कार है। मोही प्राणी संसार में लिप्त होकर के रहता है, आसक्त होकर के रहता है। संसार वृक्ष के बारे में कहा, क्या कहा? एक हाथी पेड़ को उखाड़ने में लगा है, काल का हाथी हिला रहा है। डाली पर एक चूहा काला, एक चूहा सफेद, दिन और रात के प्रतीक डाल को कुतर रहे हैं, कुतर रहे हैं। डाल में मधुमक्खी का छत्ता लगा है। एक मनुष्य है नीचे मधुमक्खी के छत से, छत्ते से जो शहद गिर रही उसको चाटने में लगा हुआ है। नीचे बड़ा गड्ढा है, चार गतियों के चार सर्प और एक महागड्ढा निगोद का पांचवा, सब बने हुए हैं। ऐसी स्थिति देख करके मधुमक्खियां उड़ रही हैं, उसको काट रही हैं, तो भी वह उसे छोड़ नहीं रहा। दयावान होकर के कोई विद्याधर आता है विमान लेकर के, चलो चलो देखो हाथी तुम्हारे पीछे पड़ा पेड़ को हिला रहा, चूहे डाल को कुतर रहे हैं, मधुमक्खियां तुम्हारे पर भिन भिना रही हैं, नीचे गड्ढा है, चलो मेरे साथ। वो देखता है और कहता है चलता हूँ, चलो ना, थोड़ा इसे और ले लेने दो, एक बूंद और, थोड़ा और। और वह विद्याधर विमान लिए खड़ा है और ये मोही प्राणी उस शहद को नहीं छोड़ पा रहा।
परिवार, कुटुंब मधुमक्खियों के समान लगे हुए हैं, फिर भी ये छोड़ नहीं पा रहा है। ऐसे मोही प्राणियों को अपने प्राण बहुत प्यारे हैं। प्राण कैसे हैं? बहुत प्यारे हैं, लेकिन अज्ञानता के कारण वह सही जीवन नहीं जी पा रहा है। प्रश्न किया है कि संसारी प्राणी को प्रिय क्या है? उत्तर दे दिया गया, हर प्राणी को अपने प्राण प्रिय हैं, वह अपने प्राणों से जीना चाहता है। ठीक भी है। शरीर धर्म का साधन बनता है, ज्ञानी प्राणी इसका उपयोग करता है, अज्ञानी प्राणी को समझता नहीं है, इसलिए अज्ञानता में अपने जीवन को खो देता है। ज्ञानी प्राणी इसका सदुपयोग करता है। आयु तो सभी को प्रिय है, चाहे परेशान हो चाहे संसार में सुखी हो, लेकिन प्राणों का व्यामोह तो सभी को रहता है। किंतु वे बिरले ही मनुष्य हैं जो इस तत्व को समझ करके आत्म कल्याण के मार्ग से लग जाते हैं। आत्म कल्याण के मार्ग से लग जाते हैं। आत्म कल्याण का मार्ग सहज नहीं है, आसान नहीं है। देश दुनिया बहुत बड़ी है भैया, मोह का विस्तार बहुत बड़ा है। आदमी पूरी जिंदगी जी लेता है, आंखें नहीं खुल पाती हैं। परिवार में कोई चाहता भी ना हो तो भी घर छोड़ नहीं पाता है। अनाथालयों में चले जाते हैं, अनाथालयों में जाने के लिए मजबूर होना पड़ता है। सुबह शाम का भोजन भी मुश्किल से मिलता है, फिर भी आदमी है कि उस घर से निकलना पसंद नहीं करता, वहीं वहीं घिसटता रहता है, वहीं वहीं परेशान होता रहता है। ज्ञानी गुरु अगर उपदेश भी दें, प्रेरणा भी दें, प्रोत्साहन भी करें, तो मोह का पर्दा जल्दी हटता नहीं है, छटता नहीं है और मोह उसके अंदर से घटता नहीं है।
हिम्मत की बात है। वैराग्य भाव का आना सामान्य बात नहीं है। वैराग्य आ जाए तो क्षण भर में भी आ जाए, और ना आ पाए तो सारी जिंदगी मोह में निकल जाए। मोह का संस्कार भी बड़ा प्रगाढ़ है। पशु पक्षियों में भी मोह होता है, बिल्ली कुत्तों में भी मोह होता है, गाय बैल भैंस में भी मोह होता है, मानव में भी मोह होता है, देवों में भी मोह होता है। मोह नहीं होता है तो नरकों में किसी का किसी से मोह नहीं होता। क्या नरकों में एक नारकी का दूसरे नारकी से मोह नहीं होता? देवों में देवों से हो जाता है, देवों देवियों का हो जाता है, मनुष्यों में मनुष्यों का हो जाता है, तिर्यंचों में भी हो जाता है, लेकिन एक नारकी का दूसरे नारकी से मोह नहीं हो पाता। वहाँ तो द्वेष, द्वेष, घृणा, घृणा, बस द्वेष घृणा के अलावा कुछ नहीं है। इसलिए आप सभी को प्रश्नोत्तर रत्न मालिका जैसी छोटी पुस्तक के माध्यम से ये प्रश्नोत्तर एक माला के समान काम कर रहे हैं और ये मणिमाला अपने आप में आपके जीवन को शोभायमान करेगी। बाहर की माला पहनने में अलंकार माने जाते हैं, लेकिन प्रश्नोत्तर की रत्नमाला पहनने में जीवन का सच्चा अलंकार माना जाएगा। और अगर इसे किसी ने कंठस्थ की, हृदयस्थ की, तो श्रावक का श्रावकाचार भी पलता रहेगा, मर्यादाओं का पालन होगा, खान पान में शुद्धि होगी और तत्व का ज्ञान बढ़ेगा। चतुर्मास चल रहा है, व्यक्ति के लिए इन चार माहों में खान पान की शुद्धि पर विशेष ध्यान देना चाहिए। मंदाग्नि होती है, अस्वस्थताएं बढ़ती हैं। स्वास्थ्य की दृष्टि से, धर्म की दृष्टि से खान पान पर आपको अच्छे से ध्यान देना जरूरी है। आवागमन जितना सीमित और जितना कम हो सके उतना ही अच्छा है। जीव दया के भाव से आप ये सावन भादों के महीने को बहुत अच्छे से शांत चित्तता से धर्म ध्यान धर्म लाभ लेते हुए बिताएं। जहाँ जहाँ भी मुनि संघों का प्रवास है, aryika संघों का प्रवास है, त्यागी वृत्तियों का प्रवास है, उनके सानिध्य में आप अवश्य ही धर्म लाभ लें, स्वाध्याय करें और नियम संयम का पालन करें।
साल भर के नहीं, जीवन भर के नहीं, तो कम से कम चतुर्मास चतुर्मास तक के लिए विशेष रूप से नियम संयम का पालन करें। यही गृहस्थों के लिए संदेश है, यही उनका श्रावकाचार है। और इस तरह से अगर गृहस्थ ने कोई अपना धर्म ध्यान किया तो जो जहाँ पर है वहीं पर उनका चातुर्मास चल रहा है, ऐसा माना जाना चाहिए। चातुर्मास केवल समारोह नहीं होता है, चातुर्मास एक अनुष्ठान होता है। इस अनुष्ठान को जीवन से जोड़ना पड़ता है। जीवन को सात्विक बनाएं, जीवन को स्वाध्यायी बनाएं, जीवन को संयमी बनाएं, यही चातुर्मास का प्रयोजन है। चातुर्मास के चार चरणों में आहार शुद्धि, विचार शुद्धि, व्यवहार शुद्धि, संस्कार शुद्धि की बात आती है। जहाँ पर ये चारों शुद्धियाँ पल जाती हैं वहीं पर व्यक्ति का चतुर्मास माना जाता है। आप ऐसे चतुर्मास का आनंद निरंतर लेते रहें। इसी शुभ भावना के साथ मैं विराम देता हूँ। महावीर भगवान की जय।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे श्री राजकुमार जैन जी की पुण्य स्मृति में श्रीमती अंगूरी जैन, पुत्र पुत्रवधु सीए पीयूष जैन, सीए दीपाली जैन, पौत्री गौरान्वी जैन बड़ोदरा, पुत्र पुत्रवधु सीए प्रियंक जैन, श्रीमती दीप्ति जैन, पौत्री पौत्र ईवा जैन, निवान जैन मास्को, पुत्री दामाद सीएस प्रियंका जैन, श्री पंकज जैन, दोहित्री दोहित्र निष्ठा जैन, मानविक जैन भोपाल, सासुमा श्रीमती प्रेमलता।